Good morning friends, एक बाफ फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो friends, डेली सुबा 8 बजे आप इस CCC Revision Class को जोईन कर सकते हैं एक और क्लास हमारी चलती है सामको 8 बजे जोगी CCC Practice Class है अगर आने वाले दिनों में आपका CCC का एक्जाम होने वाला है जैसा कि मैंने प्रीबियस क्लास में बताया था हमारे Gyanix P Mobile Lab पे CCC का मेगर टेस्ट चल रहा है CCC मेगर टेस्ट 2022 तो आप में से जिन लोगों ने अभी तक इस टेस्ट को नहीं दिया है एक्जाम से पहले आप सभी जरू दीजिगा काफी important questions हमने इस CCC मेगर टेस्ट में दिये है और यह बिल्कुल free है आप free में आप इस टेस्ट को दे सकते हैं simple सा आप हमारा Gyanix P Mobile Lab प्ले स्टूर से डाउनलूड कर सकते हैं और यहां से आप धीर सारे free mock test भी provide कर दे हैं तो आप उन टेस्ट को भी दे सकते हैं मेगर test भी आप यहां से दे पाएंगे और ट्रपल सी या ओ लेबल की paid courses भी हमारे Gyanix P Mobile Lab पे अविलेबल हैं तो आप चाहें तो इन में से किसी भी course को जो interested हैं आप सभी join कर सकते हैं तो चलिए आज का question सबसे पहला question स्क्रीन पे आच चुका है जल्दी से बताएं इस question का right answer क्या होगा TCP IP service connection रहित logical connection packet की delivery और भिसोसनी stream transport को सामिल करता है काफे interesting question है और हाली के triple C exam equation same to same इसी तरह से पूछा गया था तो जल्दी से बताएं इस question का right answer क्या होगा true या false अब देखिए यहां पे एक word इस्तिमाल किया गया है connection रहित means connectionless तो दो तरह के protocol होते हैं connection oriented और connectionless connection oriented protocol की बात करें तो TCP IP एक connection oriented protocol है जबकि UDP user datagram protocol UDP UDP भी एक protocol होता है user datagram protocol इसको बुलते हैं और यह connectionless होता है जबकि TCP IP क्या है connection oriented है और यहां पे क्या लिखा गया service connection रहित means connectionless तो यह question right answer हो जाएगा option B false क्योंकि TCP IP जो protocol है वो क्या होता है connection oriented होता है चलिए अगले question की तरह बढ़ते हैं एक मौझूदा दस्तावे जो ऐसे प्रारूप में है जिसे library office direct desktop पर file icon पर double click द्वारा पहचाना जाता है तो यह question थोड़ा सा घुमा फिर आगे पोचा गया है जब भी आप कोई भी file create करते हैं जैसे आपने MS Word में कोई file create की या फिर आपने PowerPoint में कोई file create की या फिर Excel में create की या फिर आप किसी भी application में कोई भी file create करके आप अपने system में save करते हैं तो generally क्या होता है जब भी हम उस file पे double click करके उस file को open करते हैं तो उसी application में default रूप से open हो जाती है जैसे आपने calc की कोई split sheet create की है और आपने desktop पे save किया हुआ है जैसे आप double click करके उस file को open करते हैं तो किस में open होता है calc में open होता है बस उसी से related इस question को पूछा गया है तो बिल्कुल size question का right answer हो जाएगा option be true बिल्कुल size statement है वो उस application को पहचान लेता है और उसी application में वो file open होती है और एक और खास बात आपको ध्यान रखना है triple C exam में जैसे कि मैंने बताया था है mcq mcq और true false दो तरह की questions आते हैं true false कितने होते हैं fix नहीं होता है true false में एक और important point आपको ध्यान रखना है कई बार आपे false पहले दिया रहता है और true नीचे दिया रहता है तो जब भी आप answer को read करते हैं question को read करते हैं तो marking time पे जो options होते हैं marking के लिए आपको अलग से दिये जाते हैं question नीचे लिखा रहता है exam किस तरह से देते हैं या फिर exam में questions कैसे display होंगे कौन-कौन से options आते हैं इस पे based हमने एक वीडियो पहले से बनाये हुआ है link discussion में है आप देख लेजेगा triple exam कैसे देते हैं आपको पूरा process समझ में आएगा तो जब भी आप जैसे ये question दिया गया यहाँ पे ABCD लिखा गया बस answer marking का option यहाँ पे रहता है A और B अब माल लिचे आपने इस question को read किया कई बार आपको लगा यह true है तो आप generally क्या करते है A पे mark कर देंगे और यहाँ पे देखिए false पहले दिया है A option में true बाद में दिया गया है तो यहाँ पे आपको क्या mark करना चाहिए था B बढ़ अगर आप इसको ध्यान नहीं देंगे जितनी छोटी होगी एक दूसरी से उतनी ही अधिक समानता होगी तिये question थोड़ा definite label का टरपल सी exam में पूछा गया था और यह पिछले महिने टरपल सी exam में आया हुआ same to same ही सित्रा से इस question को पूछा गया था true false में तिये बिलकुल सही statement लिखा गया means इस question का right answer क्या हो जाएगा option B true statement है option B इस question का correct answer हो जाएगा चली अगले question की तरप बढ़ते हैं हमारी online classes जो भी होते हैं सामको 8 बजी सुबा morning में 8 बजी दोनों classes में आपको बहुत ही different label के question देखने को मिलेंगे तो please आप हम पे भरोसा कीजी और आप हमारी classes को जरूर जोइन कीजी regular जोइन कीजी एक भी class miss नहीं होनी चाहिए आणाम से आपका true false exam qualify हो जाएगा तो अगले question की तरप बढ़ते हैं एक memory array में data की एक हिकाई के स्थान को उसका क्या कहा जाता है ये भी थोड़ा different label का question पूछा गया था memory array में data की है कि काई के स्थान को उसका क्या कहा जाता है क्या कहते हैं किस नाम से जानते हैं तो इसको address नाम से जानते हैं memory address option c correct answer है आप सभी comment section में right answers क्या है comment करते रही और इस test के last में आप सभी जरूर बताएगा कि आज के test में आपके कितने questions correct हुए है डेली हम 30 questions discuss कर रहे हैं तो आप कम से कम आपके 20 plus questions correct होने चाहिए पूरे test में mouse को चलाते समय उसे दबाए रखने को dragging कहते हैं जल्दी से बताए true या false जी हाँ इस question का right answer हो जाएगा option a true जिन लोगों ने option a दिया है बिल्कुल सही true इस question का correct answer हो जाएगा dragging कहते हैं अगला कुछने internet banking का उपयूग करने के लिए दो प्रकार की password की आवस्यक्ता होती है आप मेंसे बहुत से लोग internet banking का इस्तिमाल कर रहे होंगे क्योंकि आज कल काफी प्रचलन में है तो जल्दी से बताए इस question का right answer क्या होगा true या false जी हाँ इस question का right answer जाएगा option a true बिल्कुल साइज statement है एक login पासवर्ड होता है और एक transaction password होता है आप login करके अपने bank statement चेक कर सकते हैं account details बगर चेक कर सकते हैं बट अगर आप transaction करना चाहते हैं तो transaction password आपको अलग से provide किया जाता है आप generate करते हैं उसका इस्तिमाल करके आप fund transfer कर सकते हैं और ये कब require होड़ता है जब आप किसी को fund transfer करते हैं उस time पे आपको transaction password की भी आवसकता पड़ती है तो दो तरह की password होते हैं बिल्कुल सई statement है अगला कुछन है निम्लकित में से कौन सा toolbar बिभिन master view बिकल्व प्रदान करता है ये LibreOffice writers related question है निम्लकित में से कौन सा toolbar बिभिन master view बिकल्व प्रदान करता है LibreOffice impress related भी question हो सकता है बर दोनों का same answer हो जाएगा standard toolbar right answer क्या हो जाएगा option a standard toolbar standard toolbar कहां पर होता है अगर आप LibreOffice writer की window को open करते हैं तो सबसे पहले क्या होता है title bar जहां पर आपको file name दिखते हैं और यहां पर control buttons दिखते हैं जैसे cross minimize maximize यह options होते हैं इसके just नीचे आपे menu बार होता है जिसमें आपको file edit view यह सारे options दिए रहते हैं और इसके just नीचे क्या होता है standard toolbar जहां पर आपको icon के form में options दिए जाते हैं जिनका इस्तिमाल करके आप अपने document की formatting कर सकते हैं तो यह होता है standard toolbar option is question का correct answer है अगला question देखे तो अगला question है file के साथ समस्या यहां है कि वे आपके computer के संचालन को धीमा कर देती हैं कौन से सी files होती हैं क्या type होता है जो आपके computer की speed को slow कर देती हैं अब इसको समझ लीजी यह किस से related question है जैसे आप अपने computer पे कुछ files create करते हैं तो आपकी जो hard disk को इसमें data store होता है जब भी आप कोई file create करते हैं तो जहां भी space मिलता है आपकी memory में save होता रहता है और इस तरह से जब आप एक particular limit के बाद आपकी files को access करने में प्रोसेसर को बहुत ज्यादा time लगता है क्योंकि इन files को मालीजी head हमारा यहां पे है और दूसरी file हम read करने वाले हैं जो कि यहां पे है तो अब head का moment कहां पे होगा यहां पे आएगा जबकि हो सकता है इसी same type की file हो तो इसको क्या बोलते हैं जल्दी से बताई कमेंट fragmented option d right answer जाएगा fragmented इसी वेसे आपके पास utility tool दिया जाता है windows operating system में जिसको बोलते हैं disk dick fragmenter इसका काम क्या होता है यह समान tap की files को एकठा कर देता है एक साथ ला देता है ताकि head का moment कम से कम हो और जितना head का moment कम होगा उतनी fast speed में files को access किया जाएगा तो इन सब files को यहां से रठा कर दिया जाता है तो इससे क्या होगा head का moment कम हो जाएगा और जब head का moment कम होगा तो जाईसे बात है कम समय में file को access किया जा सकेगा file का access time कम हो जाएगा और इससे हमारे computer की speed बढ़ जाएगी तो fragmented option d question का correct answer है अगला question देखें TCP में path जिसको path भी बोलते हैं पीछा किया जाने वाले संदेश के लंबाई पर निर्भर करता है ये थोड़ा different type का question है जो कि networking से related पूछा गया TCP means transmission control protocol एक connection oriented protocol होता है ये question true false में पूछा गया है बिलकुल यहाँ पे इस question का right answer क्या हो जाएगा option A false ये गलत statement दिया गया है TCP protocol के बारे में तो option A false इस question का correct answer है अगला question देखे निमलेकित में से कौन G2C सरकार से नागरिक सिवा का उधारन नहीं है इन में से कौन सा उधारन नहीं ये question कई बार triple C exam में repeat हुआ है और इसलिए आपने सायद हमारी triple C practice class जो कि previous एक दो lecture पहले आपने देखा होगा ये question हमने discuss किया था ये question पिछले कई महिनो में बार-बार repeat हुआ है तो G2C means government to citizen ये governance का एक model है G2C तो electronic निला में जो कि इससे related नहीं या फिर ये इसका उधारन नहीं है बाकि कर सुल्क भुकतान, license, पंजिकरन, citizen, headless ये सभी G2C model पे आधारित हैं तो option A, electronic निला में इस question का correct answer हो जाएगा Twitter का मूल नाम क्या है तो social media से भी बहुत सारे questions पूछे आते हैं खासतोर पे आपको इन सभी के developers के नाम याद रखने हैं कौन से social media platform को कब launch किया गया ये सारी चीज़े आप Google पे search करके कहीं पे list बना लीजे जैसे Facebook, Instagram, Telegram, LinkedIn इन सभी को किसने launch किया इसके developer कौन है और इसको कि year में launch किया गया है कि list बना लीजे उसमें note कर लीजे और याद कर लीजेगे क्योंकि यहां से भी काफी सारे questions पूछे जाते हैं तो twitter का सुरुवाती नाम क्या है ये question पूछा जाता है यह फिर पूछा जाता है twitter का मूल नाम क्या है तो TWTTR ट्विटर का सुरुवाती नाम है option D TW TTR ये सुरुवाती नाम था ट्विटर का अगला question देखे निर्देशों का वास्तविक क्रियानवन कहां पर होता है या किस में होता है जो निर्देश या फिर instructions होते हैं उनको कहां पर execute किया जाता है memory में, ALU में होते हैं उसके कुछ खास component होते हैं जैसे की input, output होगा आपको digital computers में देखने को मिलेगा input और output ये devices होते हैं input device, output device कौन-कौन से हैं आप सभी को मैंने कई बार अपनी classes में बताया होगा जैसे की printer, monitor speaker ये सभी क्या होते हैं, projector ये output device होते हैं, जबकि keyboard, mouse, touch screen या light pen, ये सभी input device है तो हमारे computer में क्या होता है CU होता है, जिसको बोलते है control unit, ALU होता है ALU, और यहाँ पे memory होता है memory, ठीक है, और CPU के अंदर भी एक memory होती है, जिसको register memory के नाम से जानते हैं तो ये यहाँ से connected होता है ये basic block diagram है, किसी भी digital computer का, ये component आपको digital computer में देखने को मिलेंगे CU control unit इन सभी को control करता है बट actual में जो instructions होते हैं वो कहाँ पे execute होते हैं जल्दी से बताए option C, ALU के अंदर execute होते हैं, जिसको बोलते हैं arithmetic logic unit तो ALU के अंदर execute होते हैं next question देखे निम लखित में से कौन संकरमित computer के लच्छन नहीं है संकरमित जब उसे कोई virus infect करता है तो कौन से लच्छन नहीं है जैसे अचानक जमाव और संकट means sudden freezes and crashes कई बार हमारा system वही पे hang कर जाता है या फिर crash कर जाता है कोई application चल रहा है automatic बंद हो जाएगा उसको बोलते हैं crash fast internet processing जल्दी से बताएगे कौन सा right answer होगा या फिर सामाने से धीमी गति से चले आपका system काफी slow हो जाएगा या फिर show a blue screen with error code कई बार आपके system पे चलते चलते computer आपका बंद होगा एक blue screen आएगा उसको पे कुछ error message लिखा रहता है तो अगर आपका computer infected है तो ये भी होगा आपका system slow हो जाएगा crash हो जाएगा freeze हो जाएगा बट ये उसका लच्छन नहीं है means option B right answer हो जाएगा तेज internet processing और ये question उनके थ्रू मिले हैं जिनका previous month में exam हो चुका है जिनको भी 1, 2, 3, 4 questions याद रहते हैं उनके थ्रू अगर हमें whatsapp पे या किसी भी माध्यन से लोग हमें questions send करते हैं तो उन्ही questions को proper format करके हम इसके साथ काफी मेनत करते हैं proper format करके आप सभी के साथ इन questions को share करते हैं क्योंकि इन में से बहुत से questions बार-बार repeat होते हैं तो अगला question देखिए memory addressing किस प्रकार के number system का प्रयोग करता है memory addressing किस प्रकार के number system का प्रयोग करता है जैसे आप कोई file create करते हैं memory में तो इस file का एक address होता है आपकी हाडस में या किसी भी memory में तो जो address होता है उस file location का जो address होता है वो किस particular number system में लिखा जाता है यह होता है hexadecimal number system option C right answer हो जाएगा hexadecimal number system क्योंकि इसमें क्या होता है address लिखने के length कम हो जाती है अगर हम वही same address binary में लिखेंगे तो बहुत बड़ा code हो जाएगा जिसकी वैसे उसे hexadecimal में लिखा जाता है तो right answer हो जाएगा option C hexadecimal और hexadecimal number system का जो base होता है वो 16 होता है जैसे कई अलग-अलग तरह के number systems होते है आमतोर पे हम लोग जिस number system पे काम करते हैं कौन सा होता है? decimal होता है binary जिस पे हमारा computer काम करता है इसका base होता है 2 decimal number system का base 10 होता है binary का 2 होता है और इसी तरह से कौन number system है जिसको बोलते हैं octal और इसका base होता है 8 तो option C hexadecimal correct answer हो जाएगा बिखंडन करते समय reassembly पर किया जाता है बिखंडन करते समय reassembly पर किया जाता है right answer क्या होगा final destination next hop router या फिर source ये question networking से related है तो option A right answer हो जाएगा final destination option A correct answer है अगला कुछने scan disk के बारे में कौन सा कथन सही है चल्दी से बताईए disk के बारे में जानकारी देता है या फिर उपर के सभी या फिर all of the above DOS mode से चलाया जाता है disk की जाच करता है scan disk एक command भी होता है और अगर आप अपना windows operating system देखेंगे किसी भी disk पे आप right click करते हैं उसके property में जाते हैं तो आपको ये एक option भी वहाँ पे दिखता है scan disk तो basically इसका इसका इस्थिमाल करके हम अपने disk की जानकारी ले सकते हैं या फिर उसमें अगर कोई भी problem है तो उसको हम reject कर सकते हैं उसकी जाच कर सकते हैं तो इस question का right answer हो जाएगा option B ये सभी जितने भी options दिएगे हैं वो scan disk से related है इसको dos mode में run किया जाता है disk की जाच करता है और disk के बारे में जानकारी देता है सारे options सही हैं अगला question है ये question भी काफी unique है और कई बार टॉपल से exam में आ जुका है पूर e-banking योजना के साथ जुड़ा है क्या जुड़ा है कानूनी जोखिम बाजार जोखिम रणनीतिक जोखिम या फिरन में से कोई भी नहीं पूर e-banking योजना के साथ जुड़ा है option C right answer हो जाएगा रणनीतिक जोखिम option C correct answer है आप सभी right answers क्या है कमेंट सेक्शन में प्लीज कमेंट करते रहिए भविस के कौसल का मुख लच means future skill का main goal क्या है what is the main goal of future skill future skill portal भी है आप सभी जानते होंगे और इससे related एक topic भी आपके triple C syllabus में दिया गया है तो जिन लोग ने हमारा paid course वाइन किया होगा तो right answer हो जाएगा option A increase efficiency means कुसलता ब्रद्धी के लिए future skill portal को डबल अप किया गया है ताकि जातर जाद लोगों को अलग अलग technology की training दी जा सके उनकी कुसलता ब्रद्धी की जा सके next question है Ubuntu का screen background और मुख छेतर है जहां आप file और program खोल सकते हैं तथा प्रबंधित कर सकते हैं Ubuntu क्या है का operating system है किस पर आधारी थे Linux operating system पर आधारी थे किस type का operating system है ये open source operating system है means इसका इस्तिमाल करने के लिए आपको पैसे देने की आवस्यक्ता नहीं होती इसके license को purchase करने की requirement नहीं है तो ये क्या होता है right answer हो जाएक option D application window जिन लोगों ने option D mark किया है comment किया है उनका बिल्कुल सही answer है application window इन्में से कौन सा paste business means paste special में उपलब्द नहीं है ये LibreOffice से related question है LibreOffice के edit menu में आपको paste special का इक option दिया जाता है और उसमें कई सारे options रहते हैं जैसे formulas अगर आप calc में paste special इस्थिमाल करेंगे तो अलग अलग तरा की options मिलेंगे अगर writer में इस्थिमाल करेंगे तो अलग अलग तरा की options मिलेंगे तो formulas, graph, numbers, value तो आपको paste special में जो copy की गई data है या value है उसको किस format में paste करना चाते है formula के format में कई बार हम calc में formula copy कर लेते हैं तो उसको as a formula कहीं पे paste करना चाते हैं तो formula select कर सकते हैं अगर हम कोई number copy करते हैं तो हम उसे as a number form में ही save करना चाते हैं paste करना चाते हैं तो numbers option select कर लेंगे या फिर as a value paste करना है जैसे ही मान लेजे आपने कोई formula copy किया बड़ आप चाते हैं यह formula वहाँ पर execute ना हो as a value वहाँ पर दिखाई पड़े उस जगे पर paste कर दिया जाए तो as a value आप select कर सकते हैं बड graph का वहाँ पर कोई भी option नहीं होता है तो right answer क्या हो जाएगा option B, graph पूछा गया था उपलब्द नहीं है paste special main में से कौन सा उपलब्द नहीं है तो graph browser is a client based application browser is a client based application true or false जल्दी से बताइए तो browser क्या होता है client application होता है जिसको हम अपने system पर install करते हैं वो इसका इस्तेमाल क्या होता है web content को access करने के लिए server पे जो web servers होते हैं वाप पे जो content होता है उसको access करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं web browsers का जैसे internet explorer या फिर mozilla firefox या chrome browser ये सबी क्या होते हैं client based application होते है तो बिल्कुल सब्सक्राइब है आप से नहीं true right answer हो जाएगा अगले question की तरफ बढ़ते हैं यदि प्रदर्सि सिस्टम का समय और दिनांक गलत है तो आप इसका उपयोग करके reset कर सकते हैं मेंस आप किसका उपयोग करके reset कर सकते हैं जल्दी से बताइए और आप सभी अगर हमारे साथ पहली बात जुड़े हैं देगा 100% आपको exam में काफी help मिलेगी और यहाँ पे CCC plus O label की paid courses भी अबलेबल हैं कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे दियेगे number पे call कर सकते हैं तो इस question का right answer क्या हो जाएगा option C control panel से आप change कर सकते हैं option C correct answer है next question है जो कि Linux operating system से related है पूछ गया root क्या है root क्या है जल्दी से बताए तो root क्या होता है यह user की home directory होती है जिसको हम बोलते हैं root तो option C देखें आप लिखा गया root उप्यूग करता की home directory जिसको हम root बोलते हैं तो option C correct answer हो जाएगा अगला question है एक paragraph में दो पंक्तियों की बीच की दूरी को क्या कहा जाता है किसी भी paragraph में दो लाइनों की बीच की दूरी को क्या कहा जाता है जल्दी से बताए और जो लोग आज पहली बार हमाई साथ जुड़े हैं आप सभी की जानकारी के लिए बता दें इस class को आप डेली सुबा आठ बजी जोईन कर सकते हैं ट्रपल सी रिविजन class है एक साम को आठ बजी साम को आठ बजी हमारी ट्रपल सी प्रैक्टिस class चलती है तो अगर आप ट्रपल सी का एक्जाम देने वाले हैं तो आप इन दोनों classes को regular जोईन कीजे तो इसको बुलते हैं line spacing किसी भी paragraph में दो line के बीच की दूरी को क्या बुलते हैं line spacing option C correct answer होगा अंतिम, shutdown, reboot, तिथी और समय जानने के लिए निम्न में से किस command का उप्यूब किया जाता है जल्दी से बताए अंतिम, shutdown, reboot, तिथी और समय जानने के लिए निम्न में से किस command का उप्यूब किया जाता है most important question है, most repeated question है जो कि triple exam में कई बार पूछा गया है तो यह भी linux operating system से related है command होता है last जिसका इस्तिमाल करके हम यह पता कर सकते हैं कि अपने system को कब last shutdown या reboot किया गया था उसका date or time पता कर सकते हैं last command का इस्तिमाल करके अगला question है मैं pre-formatted style बनाने के लिए क्या चुनूँगा अगर आप pre-formatted style बनाना चाते हैं LibreOffice में तो आप इन में से किसका chain करेंगे, किसका चुनाओ करेंगे किसको select करेंगे slide layout LibreOffice impress related equation पूछा गया है slide layout review tab, format या फिर slide starter view, इन में से किसका इस्तिमाल करेंगे, slide layout का इस्तिमाल करते हैं, option A right answer हो जाएगा, तो कई अलग अलग तरह के slide layouts होते हैं, जैसे कई में आपको यहाँ पे placeholder एक मिलता है कई सारे layout आपने देखा होगा, जिसमें 2 placeholders होते हैं इनको क्या बोलते हैं, placeholder, और इसमें प्रयोगिक उद्देश से के लिए कौन सा वर्ग पता आरच्छित है तो IP address related बहुत सारे questions पूछे आते हैं IPv4 और IPv6 यह दो versions हैं IP के IPv4 32 bit का होता है यह पूछा जाता एक्जाम में अक्सर और IPv6 128 bits का होता है तो याद रखीगा, पूछा जाता है तो class A, class B, class C, class D और class E टोटल पांच अलग-अलग classes में IP address को categorize किया गया है divide किया गया है तो यहाँ पे पूछा गया है experimental purpose के लिए कौन सा रिजर्व है अगर आप प्रद्योगिक means experimental purpose से कौन से class को रिजर्व किया गया है अला कि IP वाली class में मैंने इन सभी बारे में काफी detail में discuss किया हुआ है तो option C correct answer हो जाएगा यह क्या है हमारी एक experimental purpose से इस class को रिजर्व किया गया है सिर्फ practical के लिए प्रद्योगिक उद्दे से के लिए इस class के IP का इस्तिमाल किया जा सकता है जबकि D क्या होता है ब्रॉड कास्ट के लिए रिजर्व किया गया है A, B, C नॉर्मल आम तॉर्पेन का इस्तिमाल किया जाता है जबकि दो classes हमारी रिजर्व क्लास होती है D और E D broadcast के लिए होता है और E experimental purpose से रिजर्व किया गया है अगला कुछने आपको tuples exam में देखने को मिलेंगे तो सच भारत किस से related है नगर पाली का option C correct answer हो जाएगा इमारतों के बीच line स्थापित करने के लिए निमलिकित में से किस cabling तकनीक का उप्योग किया जाता है बहुत ही different label का question पुछा गया है आम तोर पे जब हम कोई line सेटप करते हैं तो इसमें twisted pair cable का इस्तिमाल करते है जल्दी से बता है इस question का right answer क्या होगा तो इस question का right answer जो cables होते हैं उनको अलग-अलग classes में divide किया गया है अगर आप cables के बारे में details जानकारी चाते हैं अब एक बार Google में दिखी cables के types क्या होते हैं कौन-कौन से classes होते हैं तो वहाँ से आपको बहुत साई जनकारी मिल जाएगी अगर अभी हम इसको detail में discuss करेंगे तो बहुत लंबी class हो जाएगी तो इसको अलग से किसी class में separately discuss कर देंगे कौन-कौन से cables की classes होते हैं और कौन से class का क्या इस्तिमाल होते है उसकी कितनी bandwidth होती है किस काम के लिए कौन से class का इस्तिमाल होता है इस सारी चीज़े हम कहीं अलग से discuss करने कोर्स करेंगे ओके तो इस question का right answer है option D 10 base 2 ये class होती है इमारतों के बीच land इस्तापित करने के लिए निमले कितमे से किस cabling तकनीक का उप्यूग किया जाता है तो 10 base 2 तकनी अगला question है जो कि आज की class का last question होगा कौन से कुझी एक एकल की stroke के साथ करसर को एक पंक्त के अंत और सुरुवात में ले जाते है जल्दी से बताइए कौन से कुझी एक एकल की stroke के साथ जैसे आप एक बार प्रस करते है तो करसर को एक पंक्त मींस जो line होते है उसके अंत और सुरुवात में ले जाते है जैसे कोई line लिखी हुई है यहां से यहां तक हम कौन से की प्रस करें जिससे हमारी जो करसर है कहीं पे बीमाली जी यहां पे है तो इस जगे पे आ जाए या फिर हम यहां पे ले जाना चाते है तो उसके लिए कौन से की प्रस करनी पड़ेगी तो अगर आप सुरुवात में जाना चाते है तो आपको क्या प्रस करना है home और अगर आप अंत में जाना चाते है तो क्या प्रस करेंगे end तो आप लिखा गया अंत और सुरुवात means option c right answer हो जाएगा end और home की का इस्तिमाल करते है end से उस line के last में जाते है और home से उस line के सुरुवात में जाते है एक और question यहां से बनता है आप किसी document के सुरुवात में जाने के लिए कौन सी shortcut key का इस्तिमाल करेंगे तो CTRL plus home का इस्तिमाल करते है और अगर आप document के सबसे last में जाना चाते है तो CTRL means control plus end का इस्तिमाल करेंगे तो line की सुरुवात में जाने के लिए home का इस्तिमाल करेंगे और document के शुरुवात में जाने के लिए control plus home इसी तरह से अगर आप document के last में जाना चाहते हैं तो आप control plus end का इस्तेमाल करेंगे और line की शुरुवात last में जाना चाहते हैं तो आप end का इस्तेमाल करेंगे तो आप याद रखे यहां से भी questions बन सकते हैं तो यह था आज की class का last question अब जल्दी से आप सभी comment section में बताएं आज की class में आपके कितने questions correct हुएं आज हमने total 30 questions discuss कियें daily हम 30 questions discuss करते हैं तो कम से कम आपके 20 plus questions correct होने चाहिए daily regular class में तो सुबा 8 बजे आप इस class को join कर सकते हैं और class होती है सामको 8 बजे triple c practice class इस class को भी आप सभी join करते रहेगा और ग्यानिक्स भी mobile app से triple c का course भी आप join कर सकते हैं इस बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे दिये के number पर call कर सकते हैं या फिर whatsapp पर message कर सकते हैं और जिन लोगों ने अभी तक हमारे टेलिग्राम चैनल को join नहीं किया है तो आप सभी टेलिग्राम पर जाएए सच कीज़े ग्यानिक्स पर यहां से हमारा टेलिग्राम चैनल जॉइन कीज़े सभी important playlist के links सभी important updates आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पर मिलेंगे तो आप सभी इसको जरूर जोइन कीज़ेगा हाल ही में मैंने CCC 2022, CCC exam 2022 के लिए दो अलग-अलग master practice set launch किये हैं, practice set 1 and practice set 2, इन दोनों में आपको 1100-1100 questions मिलेंगे और ये questions हिंदी-ंग्लेस दोनों language में हैं, एक साथ आपको देखने को मिलेंगे, बहुत ही genuine questions हैं जिस तरह के questions हम अपनी classes में discuss कर रहे हैं, इससे भी premium quality के questions आपको इन दोनों e-books के अंदर मिलेंगे, तो आप मेंसे जो लोग interested हैं, आप हमारी website gyanixp.com पे जा सकते हैं, जासे आप इन e-books को ले पाएंगे, कोई भी problem होती है, तो आप हमें message कीजिए हमारे whatsapp पे, आपको हमारी team help करेगी, कैसे आप इन e-books को ले सकते हैं, प्लस अगर आप triple c news labels में chapter based questions चाहते हैं, description के साथ, जैसे normally आपने दिखा होगा ncq questions में, a, b, c, d, kौन सा correct answer है, वो mark कर दिया जाता है इस e-book के साथ हमने काफी exercise की है, बहुत ही मेनत की है, बहुत ही research के साथ में e-book को हमने launch किया है, इसमें आपको chapter based questions मिलेंगे प्लस हर एक answer का जो answer correct है, जैसे a correct है, तो क्यों correct है, उसका description भी हर एक question के साथ में दिया गया है तो यह काफी important e-book है आप में से जो लोग लेना चाहते हैं, आप please इसको जरूर लीजे, आपको exam में 100% help मिलेगी, प्लस अगर आप complete syllabus की e-books चाहते हैं, तो Hindi, यह Hindi में e-book मिलेगी, यह English में मिलेगी, यह सभी e-books हमारी website पे भी available हैं, और इनके sample PDF भी आपको मिल जाएंगे तो आप हमारी website पे जाते हैं, तो आप download sample मिलेगा, उस पे click करके आप इसका sample PDF डाउनलूड कर सकते हैं, check कर सकते हैं, इसकी quality को तो जल्दी से बताएं, आज की class कैसी लगी, और please आप सभी से एक request है, पिछले कुछ दिनों से हमारी classes नहीं चल रही थी, किसी वेजे से कुछ health issues था, तो अभी बहुत कम बच्चे हमाई साथ जुड़ रहें, उम्मीद है आप सभी हमें help करेंगे, तक कि ज़्यादस ज़्यादा लोग हमाई साथ जुड़ें, तो इसके लिए आपको क्या करना है, हमारी classes के links, हमारी YouTube videos के links को अपने social media platform, WhatsApp, Facebook, इन सभी बे share करना है, तक कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमाई साथ जुड़ें, और उन सभी के मैं help कर पाऊं, तो आप सभी हमें Insta पे ज़रूर follow कीजे, हमारा Insta ID है, ग्यान XP, तक कि आप ट्रपल्स exam के बाद भी हमारे साथ जुड़े रहें और इसी तरह की informative videos या फिर अधर अधर competitive exams की तयारी के लिए आपको सभी informations updates आपको हमारे Insta post में मिलते रहते हैं तो बस इस class में इतना ही और आप सभी ग्यान XP.com से भी mock test दे सकते हैं, बहुत से free mock test available हैं आपके तो मिलते हैं ठीक साम को 8 बजे, तब तक के लिए बाई बाई थैंक यू, थैंक यू फोर वाचिंग